हेलो स्टूडेंट्स, चलिए स्टार्ट करते हैं। स्ट्रेट लाइन का एग्जांपल नंबर 9 देखते हैं क्या है। Write the equation of the line for which tan theta equal to one by two, where theta is the inclination of the line and y intercept दे रखा है माइनस का three by two and x intercept दे रखा है 4। तो हमें इनकी हेल्प से क्या करनी है, अपनी equation of line find out करनी है। तो चलिए देखते हैं कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे हमें गिवन क्या है। पहली चीज हमें tan theta equal to one by two दे रखा है। अब देखो tan theta होता क्या है हमारा, स्लोप को रिप्रेजेंट करता है। M is equal to क्या होता है, tan theta, tangent theta equal to one by two. इसका मतलब क्या है, स्लोप की वैल्यू तो हमें दे रखी है m equal to one by two, ठीक है भाई। उसके बाद क्या दे रखा है, theta is the inclination of the line where y intercept is equal to minus three by two. इस इंटरसेप्ट का मतलब क्या होता है, देखो मान लो ये हमारा ग्राफ होता है ऐसे, ये एक्स एक्सिस होती है, y axis, y equal to minus three by two दिया है तो मतलब ये जो लाइन है वो माइनस थ्री बाई टू पे कट कर रही है। इंटरसेप्ट का मतलब ये होता है। यहाँ पे एक्स इंटरसेप्ट 4 दे रखा है तो मतलब ये हमारा x equal to 4 है और लाइन हमारी इस पॉइंट पे कट कर रही है, इस पॉइंट से पास हो रही है, ये मतलब होता है इंटरसेप्ट का, ठीक है। तो सबसे पहले फर्स्ट में क्या दे रखा है, y intercept, y intercept दे रखा है हमें कितना, माइनस का थ्री बाई टू। अब कोई भी इक्वेशन है उसको कैसे लिखते हैं हम, y is equal to m x plus c. अगर हमें y intercept दे रखा हो मतलब c की वैल्यू दे रखी है माइनस का थ्री बाई टू, ये इंटरसेप्ट हो गया। अब इसमें क्या करना है, हमें वैल्यूज को पुट कर देना, इक्वेशन आ जाएगी y is equal to m की वैल्यू क्या है one by two into x और यहाँ पे माइनस का थ्री बाई टू। तो y is equal to क्या आ गया, यहाँ पे टू एल सी एम आ गया इनका, तो ऊपर क्या आ गया x minus three, to की मल्टीप्लाई करेंगे तो two y is equal to x minus three, ठीक है। तो क्या आ गया, माइनस थ्री को इस तरफ लेके जाएंगे तो x minus two y is equal to three, ये इक्वेशन आ गई हमारे पास। क्लियर है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। x minus two y equal to three, इसको और दूसरी फॉर्म में भी लिखा जा सकता है, कैसे, two y minus x equal to minus three, ऐसे भी लिखा जा सकता है। और क्या फॉर्म हो सकती है, two y minus x plus three equal to zero, ऐसे भी लिखा जा सकता है। ये आ गई हमारी इक्वेशन ऑफ लाइन। समझ में आ गई बात। सेकंड पे चलते हैं। सेकंड के अंदर क्या दे रखा है, एक्स इंटरसेप्ट दे रखा है। तो यहां पे क्या लिखेंगे, एक्स इंटरसेप्ट हमें दे रखा है 4, इसका मतलब d की वैल्यू दे रखी है 4। जब एक्स इंटरसेप्ट गिवन हो तो हमारी इक्वेशन क्या होती है, y is equal to m into x minus d, यही तो फॉर्म होती है। तो यहाँ पे वैल्यू पुट कर लेंगे, y is equal to m की वैल्यू क्या थी बच्चों, one by two, x minus d की वैल्यू 4, यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे two y is equal to x minus four, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा two y minus x equal to minus four, या फिर इसको हम क्या लिख सकते हैं, x minus two y equal to four, ऐसे भी लिख सकते हैं।
ये दोनों क्या हो जाएंगे हमारी equation of line. Clear, question समझ में आया? एक्स इंटरसेप्ट गिवन हो तो इस फॉर्म में हम इक्वेशन लिखते हैं, वाई इंटरसेप्ट गिवन हो तो y is equal to m x plus c की फॉर्म में इक्वेशन लिखी जाती है। कोई भी डाउट, कोई भी कंफ्यूजन लगे तो आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं, स्क्रीनशॉट लेके मार्क करके। मैं जल्दी से जल्दी as soon as possible time मिलता है मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। Thank you students for watching NexaClasses.